नमस्कारम आयुर्वेद के हिसाब से रात को दूद पीना सबसे अच्छा है ऐसा क्यूँ है इसके पिछे का कारण क्या है क्या हम सुबह दूद नहीं पी सकते और अगर हमें दूद पीना अच्छा है या नहीं इस सब चीजों के उपर अच्छा करेंगे सबसे पहले शुरू कर रूँ मैं आपको कि दूद रात को क्यों बोला जाता है कि पियो दूद ऐसा अहार है ये नाड़ी को धीमा करता है आपने सुना होगा नाड़ी चेक करके वैद्दे बतात हैं कि आपने क्या खाया हूगा अंदाजा लगा के देते हैं क्यों अंदाजा लगा लेते हैं वो क्यों ये एक चार्ट बनाहु AG आईुझ में जा नहीं और आप की नाड़ी बारी पर्ण आपने यह convention talking how out गुरू हो जाएगी लगू हो जाएगी ऐसे नाडियों के अलग अलग परकार हैं तो दूद पीने से नाड़ी धीमी हो जाती है आप बोलो को यह धर नाड़ी धीमी हो जाएगी तो फिर हमें कुछ होने जाएगा ऐसा नहीं है रात को नीद लेनी है रेस्ट लेनी है ब्रेन क विरस चाहिए बाकी आर्गन्स को भी ज्यादा ब्लड सर्कुलेशन नहीं चाहिए क्योंकि सारे कामकाज एकदम शिथिल पढ़ने हैं जरूरी भी है तो उसके लिए आप बूद अगर पीएंगे तो नाड़ी धीरे-धीरे धीमी हो जाएगी और आपको नींद गहरी आएगी और सुबह आप एक्टिव होंगे अब जो लोग तो रात को दूध पीते हैं उनकी नाड़ी रात को दिमी हो गए उनको नींद अच्छी आ गहरी आगी शुबहन जाते हैं जो लोग नहीं पीते हैं तो सुबह नींद भी नहीं खुलती है रात भर दिमाग भी चलता रहता लगे तो आप दूद शाम सूरद लने के बाद भी पी सकते हैं वो भी अच्छा है All that's not a नहीं है बच्छों को तो सारा दिन दूद दिया जाता है और फिर बड़ों को भी कई को आदत होती है सुबा शाम दूद पीने की लेकिन मैं एक कि शुबा ही दूद पीना है रात को फिर पीना ही नहीं है ये भी गड़बड़ है रात को जादा रेस्ट देता है शुबा कभी कभार पी लिया पर जिस बच्चों को रोज देना है वो खाने के आदे गंटे बाद दो क्योंकि दूद संपूर्ण आहार है दूद को भी पचने में अपना एक समय लगता है एक उसकी भी प्रोसेस है आप खाना खाके उपर से ना पीजिए क्योंकि नमक वाली चीज कोई खाई होगी उपर से दूद पी लेंगे तो स्क इन प्रॉब्लम्स ना हो इसके लिए आपको दूद और नमक वाली चीज का फासला रखना है कम से कम आदे गंटे का अगर दूद पिया है तो आदा गंटा नमक वाली चीज नहीं खाएंगे कोई भी चाहे वो परांटी हो बिस्किट हो भुजिया हो और अगर आपने नमक अगर यह कोली चीज खाई तो दूद बाद में पियेंगी आदे गंटे कम से कम आदे गंटे बार बाकी दूद पी ना सुभा भी को गुना नहीं है हां जिन लोगों को श्रीरिक और पर चिश करनी होती है भाग दोड करनी होती है वह रात को ही दूद कि सुभा ना पी जिन अब बात करते हैं ठंडा दूद और गरम दूद ठंडा दूद बिलकुल ही मना है बिलकुल नहीं पीना चाहिए पर फिर भी कभी दिल कराए तो दोपहर के समय जब सूरज निकला हुआ है आपको पता है कि ये मेरे सूरज की रोशनी से मेरे शरीर में इतनी उश्मा गर्मी मि कि मेरे अंदर वाई या वायू नहीं करेगा दूद पच जाएगा तब तो आप ठंडा दूद पी सकते हैं लेकिन इसकी आदत ना बनाइए रोज रोज नहीं पीजिए ठंडा क्योंकि ठंडा दूद रोज पियेंगे तो फिर आपके अंदर गैस रहने लग जाएगी थोड़ा पिस्ता थोड़ा मिश्री थोड़ा काले मिर्च थोड़ा केसर हम फैट करके ठंडा ठंडा दूद बनाते हैं मैं खुद कई बार दोपहर को पीता हूँ दिन के समय गर्मियों में अच्छा है वो पित रोगियों के लिए तो वैसे बड़ा अच्छा है लेकिन कफ रोगियों के लिए यह वात रोगियों के लिए वात रोगी भी कभी कभा ठंडा दूद ऐसे ठंडाई वना के दिन में ले सकते हैं लेकिन कफ रोगी बिल्कुल ठंडा दूद ना पिये और रात को तो बिल्कुल भी ठंडा दूद नी पीना चाहिए अगर मन हो भी तो क्यो इसी रहने लग जाएंगी गठिया थते जो रोग है आम बात जिसको बोलते हैं आर्थ्राइटिस बोलते हैं ये भी ठंडा दूद ठंडी चीजे रात को ले ले करके ही होता है तो ये सारी प्रेकॉजन्स सारी चीजे मैंने आज चर्शा करी अंत में मोरल यही निकलता है कि द दूद लेने से नाड़ी को रेस्ट मिलती है चुंकि आपने देखा होगा बच्चे की नाड़ी और धरकन और सांस तेज चलती है इसलिए बच्चे को हम सिर्फ दूद ही पिलाते हैं कि आने वाले समय में साल दो साल दूद पिएगा और इसकी नाड़ी फिर नॉर्मल हो ज है तो सबसे बढ़िया नाड़ी को रेस्ट मिलेगी आपको नीद अच्छी आएगी सपने नहीं आएंगे और दिन में भी कभी पीना चाहें तो कोई मना ही नहीं है फिर वही बात की थोड़ा फासला रखें नमास्कारम झाल